मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है। पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है। ये जो शेर है इसीलिए मैंने कहा क्योंकि आज एक हौसला, एक प्रतिभा और एक बेटी की सफलता को हम आज आपको बताने जा रहे हैं। Muzaffarpur की लाडली बेटी है जिसने JEE Main में क्लियर किया है, सफलता हासिल की है। मीशू कुमारी इनका नाम है, हमारे साथ हैं आज। और सबसे बड़ी चीज़ कि फौजी की बेटी हैं, आर्मी में इनके पापा हैं और बहुत दिनों से हैं। तो बात करेंगे कि इस सफलता का राज क्या है और कैसे ये सफ़र शुरू हुआ और आज कैसा लग रहा है। तो सबसे पहले बहुत बहुत मुबारकबाद आपको।
Thank you sir.
तो आ, कैसा लग रहा है? सबसे पहले तुमने JEE Main में क्लियर कर लिया है, तो अब कैसा फील कर रही हो?
हाँ सर बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत मेहनत किए थे इसके लिए, बहुत मतलब मेरा बचपन से यही सपना था, ऐसा लग रहा है कि सपना पूरा हो गया।
पापा तो आर्मी में है, कब से आर्मी में है?
यस सर। बीस साल से।
बीस साल से आर्मी में। तो कभी कमी खली उनकी कि हाँ गाइडलाइन नहीं मिला पापा का, या क्योंकि वो तो बाहर रहते थे?
पापा बाहर रहते थे पर फ़ोन पे हमेशा मोटिवेट करते थे, हमेशा इंस्पायर करते थे। और ऐसे मौसा मौसी हो गए हैं, भैया लोग हमेशा मोटिवेट करते थे कि ये करो वो करो, उनसे बहुत इंस्पायर्ड हुए हैं।
हम्म। अच्छा, अब आगे क्या करना है?
आगे आईआईटी एडवांस दे के किसी अच्छे आईआईटी में एडमिशन लेना है।
हम्म। तो क्या, क्या किस तरह से तैयारी हुई और कब से ये सिलसिला शुरू हुआ? कब से प्रिपरेशन, जैसे कोई आईटी में आई आईआईटी करना चाहता है, JEE Mains में कंप्लीट करना चाहता है, तो कब से उसको प्रिपरेशन शुरू कर देना चाहिए?
टेंथ के बाद से जब टेंथ का अगर रिज़ल्ट है तो इलेवेंथ से ही उसको, अब बच्चे इलेवेंथ में जब रहते हैं तो उतना सीरियस नहीं होते हैं JEE Main JEE को लेके, तो फिर मेरा ये कहना है कि इलेवेंथ से ही उनको सीरियस होना पड़ेगा। जो भी डाउट है, मतलब हर एक डाउट, हर एक क्वेश्चन को क्लियर करना पड़ेगा। डीपीपी उनको जो मिलता है, जो भी इंस्टीट्यूट में वो पढ़ते हैं, डीपीपी हो गया या फिर वहाँ का स्टडी मटेरियल हो गया, वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। और जो भी उनके टीचर कहते हैं, टीचर की बात को इग्नोर नहीं करना है, जो भी टीचर कहते हैं, और मतलब जो भी टॉपिक पढ़ते हैं उसको अच्छे से क्लियर करें तो आराम से JEE Mains एडवांस सब क्लियर हो जाएगा।
अच्छा, कितना परसेंटाइल तुम्हारा?
और 93 percentile.
93। देखिए 90% से ऊपर इस आ, इनका परसेंटाइल है। तो आ, क्या सावधानियां बरतनी चाहिए स्टूडेंट्स को और कितने घंटे की पढ़ाई करनी चाहिए? क्या 18 घंटा 20 घंटा पढ़ना चाहिए?
आप कितना पढ़ते हैं ये मैटर नहीं करता, बस जितना भी पढ़ते हैं ऑनेस्टली स्मार्टली वर्क करें और स्मार्टफोन से जितना दूर रहना चाहें उतना दूर स्मार्टफोन से रहें।
हाँ, फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब ये सबसे दूर रहिए। आप दूर रहती हैं इन सारी चीज़ों से।
हाँ।
उतना यूज़ नहीं करती।
नहीं, बिल्कुल नहीं।
तब देखिए ये स्मार्टफ़ोन से सोशल मीडिया से दूर रहती हैं। स्मार्टफ़ोन से दूर मत रहिए, सोशल मीडिया से आप दूर रह सकती हैं क्योंकि गूगल वूगल करना हो इसमें तो बहुत आप लोग को हेल्प भी मिलती हाँ हाँ मिसयूज़ मत ना करें।
मतलब यूज़फुल you misuse नहीं करें उसका।
नए स्टूडेंट्स के लिए क्या आपका जो संदेश होगा कि नए स्टूडेंट्स जो प्रिपरेशन करना चाह रहे हैं, जो इसमें सक्सीड करना चाह रहे हैं, तो क्या कहेंगे आप?
ज़रूरी नहीं है कि ये नए स्टूडेंट्स कोटा जाएँ या फिर कहीं बाहर बड़े बड़े इंस्टीट्यूट में जाएँ। अगर उनके अंदर चाह है किसी चीज़ करने की तो फिर वो खुद से मेहनत करके, हमारे यहाँ भी बहुत सारे, पटना में भी बहुत सारे अच्छे अच्छे इंस्टीट्यूट हो चुके हैं, तो फिर वो अच्छे से पढ़ें, जो भी डाउट है अच्छे से क्लियर करें, डाउट सॉल्व करें और स्टडी मटेरियल सॉल्व करें, जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो सके उसको करें, पैटर्न को सॉल्व करें, तो फिर आराम से हो जाएगा JEE क्लियर।
अच्छा तुम एक बेटी हो, मिशु एक बेटी है, लड़की आप देख ही सकते हैं। तो कभी लगा बेटी और बेटे में फ़र्क होता है, लड़के लड़की में, तो उसका कभी ये हुआ आज के जनरेशन के हिसाब
नहीं, आज के जनरेशन में ये कहना गलत है कि बेटा बेटी में, मेरे घर में ऐसा कुछ नहीं, बचपन से मुझे सब लोग बहुत इंस्पायर किए हैं, भैया, मौसा मौसी, मम्मी पापा सब लोग बहुत ज़्यादा इंस्पायर किए हैं और मेरे घर में बेटा बेटी में कभी कोई फ़र्क नहीं हुआ।
हम्म,
मुझे बेटा से ज़्यादा ही दर्जा दिया गया घर में हमेशा।
हम्म, हम्म। कैसा लग रहा है आज, प्राउड फील हो रहा है बेटी होने पर?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा मुझे गर्व है कि मैं बेटी हूँ, इस बात का बहुत प्राउड है।
देखिए गर्व है कि मैं बेटी हूँ और हमारा हमारी कोशिश इतनी रहती है उन बेटियों के लिए जिनको कभी कुछ निराशा लग गई हो या कभी परेशानी हो, वो इन चीज़ों को देख कर आगे अच्छा करें। तो कितना मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट था आपका?
नहीं, सेकेंड attempt.
सेकेंड अटेम्प्ट था। तो क्या क्या वो तो हमने पूछ लिया कि आगे आप क्या करना चाहती हैं। JEE एडवांस आपने कहा कि उसमें कुछ IT,
Yes sir, I T
तो क्या बनना क्या है आगे जाके?
इंजीनियर, कंप्यूटर साइंस लेके इंजीनियर।
कंप्यूटर साइंस लेके।
Yes sir.
कंप्यूटर साइंस लेके इंजीनियर बनना चाहती हैं, फौजी की बेटी हैं और बिहार में ही इन्होंने पढ़ाई की। आपने एक चीज़ कही कि कोटा जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, यहाँ भी कर सकते हैं। इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कीजिए उन लोगों के लिए, और बहुत सारे इंस्टीट्यूट्स भी हैं जो ये कहते हैं कि नहीं बिहार में कुछ नहीं हो सकता, कोटा ही आना पड़ेगा।
आ, ऐसा कुछ नहीं है, पढ़ने वाले बच्चे अगर कहीं भी एकांत उनको मिले तो वो कहीं भी रह के पढ़ सकते हैं, बस अंदर में चाह होनी चाहिए, सीरियसनेस होनी चाहिए, तो वो कहीं भी रह के कुछ भी कर सकते हैं।
हम्म, हम्म। चाह होनी चाहिए, कितने घंटे की पढ़ाई होनी चाहिए?
आ, आप सात आठ घंटे भी अगर ऑनेस्टली पढ़ते हैं, एकांत में अगर पढ़ते हैं, मन से पढ़ते हैं, तो फिर वो भी बहुत है।
हम्म,
आ, कह भी जाता है NEET is the NEET is the game of time but JEE is the game of mind. तो आप जितना भी देर पढ़ते हैं माइंड से पढ़ें, मतलब स्मार्टली वर्क करें।
हम्म।
हाँ बस।
तो ये ये भ्रांति है कि 18 घंटा पढ़ना है तभी होगा क्लियर, ये सब कुछ नहीं।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं। अब ऐसा नहीं कि आप अठारह घंटे पढ़ रहे हैं और टाइम पास कर रहे हैं, स्मार्टफोन लेके बैठ गए हैं, तो उससे भी कुछ नहीं।
हम्म,
अब जितना देर पढ़ रहे हैं स्मार्टली वर्क करें।
हम्म।
हाँ।
देखिए मीशू हैं और इन्होंने JEE Main में क्लियर किया है, 93 percentile इनको मिले हैं। आगे बहुत कुछ करना चाहती है, एक सफल इंजीनियर बनना चाहती हैं, क्योंकि आर्मी मैन की बेटी हैं, आर्मी इनके फादर फौज में हैं और कहीं से भी आपको इसके पूरे आप देखिए प्रतिभा दिखेगी और पूरा उत्साह दिखेगा आगे कुछ अच्छा करने की। तो उन बेटियों से हम बस इतना ही कहना चाहते हैं कि आप सीख लीजिए मीशू से। इन्होंने बहुत सारी चीज़ें बताई कि JEE Main में और इस तरह के Competitive एग्जामिनेशन में कैसे तैयारी की जाती है। बाहर जाने की ज़रूरत नहीं, अगर आप यहाँ भी रहकर एकाग्र मन से, बार बार आप एकाग्रता की बात कर रही थी, कंसंट्रेशन की बात कर रही थी।
हाँ, कंसंट्रेशन सबसे ज़रूरी है।
हम्म।
तो अगर आपके अंदर कंसंट्रेशन है तो आप कुछ भी लाइफ में बहुत कुछ कर सकते हैं और ख़ुद पे बिलीव रहना चाहिए कि हाँ हम ये कर सकते हैं।
हम्म।
हाँ।
अपने आप पे बिलीव रहना चाहिए। और जैसे हमने उस शेर से शुरुआत ही की थी कि पंखों से कुछ नहीं होता, हौसलों से उड़ान होती है, तो हौसला होना चाहिए।
हाँ बिल्कुल।
चलिए, बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको, आप अपने जीवन में सफलता अर्जित करें। और जितने भी हमारे तमाम दर्शक हैं उनकी तरफ से हम आपको शुभकामना देते हैं। Muzaffarpur की बेटी है मीशू कुमारी, इन्होंने 93 percentile JEE Main में लाया है और आज गर्व महसूस कर रही हैं अपने Muzaffarpur की बेटी होने पर। बेटी होने पर क्रेडिट किसको देंगी?
क्रेडिट पापा को देख के बहुत इंस्पायर होते थे कि वो देश के लिए इतना कर रहे हैं तो हमें भी उनके लिए करना चाहिए। और ऐसे मौसा हमेशा गाइड करते थे, उनको बहुत विश्वास था मेरे पे। भैया लोग भी हमेशा मोटिवेट करते थे कि ये करो वो, उन्होंने बहुत मतलब उनका जो था, जो विश्वास था उसको लेके, तो उसको देख के बहुत वो मिला, तो आज यहाँ तक पहुँचे उन लोग के कारण।
चलिए, तो आप भी जो करना चाहते हैं, जो सक्सेसफुल होना चाहते हैं और सफलता हासिल करना चाहते हैं किसी भी फील्ड में, वो इन चीज़ों से बहुत सीख ले सकते हैं। 18-20 घंटे ही पढ़ने की कोई ज़रूरत नहीं है, कम घंटों में भी आप सफलता हासिल कर सकते हैं। बजाबते इसके आपकी सारी चीज़ें क्लियर होनी चाहिए, कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, कंसंट्रेशन होनी चाहिए, तब आप अपने जीवन में सफलता हासिल कर पाएंगे। बने रहिए Bihar Live Now के साथ। हमारे सहयोगी मुकेश ठाकुर के साथ मुझे मुकेश चौरसिया को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।
इस शो के प्रायोजक है माँ भवानी डेकोर प्राइवेट लिमिटेड, मतलब a complete floor solution, new zero mile Dadar road Muzaffarpur.